हेलो फ्रेंड्स, तो आज की क्लास में हम देखने वाले हैं कि Android run time dialog box क्या होते हैं, क्यों यूज में आते हैं, और उसको सीखने से पहले हमको ये देखना पड़ेगा कि रन टाइम परमिशंस होती क्या है। जैसे कि मैंने आपको प्रीवियस सेक्शंस में भी बताया, जब जैसे हमने वेब व्यू किया था या जब भी हमको इंटरनेट की रिक्वायरमेंट थी तो हमने परमिशन दी थी कि भाई हमारा जो ऐप है वो इंटरनेट को अगर यूज करना चाहता है तो उसको परमिशन लेनी पड़ेगी ये फर्स्ट टाइम के भाई ये चीज़ ग्रांटेड है, ये परमिशन आपको मिल जाती है तो आप उसके रिसोर्सेज को एक्सेस कर सकते हो। किसके रिसोर्सेज? फोन के, जिसके अंदर आपकी ऐप इंस्टॉल हो रही है। तो कोई भी रिसोर्सेज अगर आपको फोन का यूज करना है अपनी ऐप से तो आपको क्या करना पड़ेगा, उसको मैनिफेस्ट के अंदर ऐड करना पड़ेगा कि ये ये परमिशन जो है वो मेरे को चाहिएगी रन टाइम में, मतलब ये ये रिसोर्सेज चाहिएंगे। अगर आप उस रिसोर्सेज को यूज करना चाहते हो और वो परमिशन नहीं देते हो तो रन टाइम में आपके ऐप को एक्सेसिबल नहीं होगा वो पर्टिकुलर रिसोर्स। अब इसमें भी दो तरह की परमिशन होती है, एक होती है आपकी नॉन रिस्की परमिशन और एक होती है रिस्की परमिशन। अब इनका मतलब क्या है, नॉन रिस्की और रिस्की में डिफरेंस, जैसे कि आपको नाम से ही समझ में आ रहा है, रिस्की मतलब जिसमें हाई रिस्क रहता है यूजर के डेटा को चोरी करने का, और नॉन रिस्की मतलब जिससे कि उन रिसोर्सेज से कोई भी यूजर का डेटा चोरी नहीं किया जा सकता, तो वो परमिशंस इजीली एक्सेसिबल होती है, यानी कि सिर्फ आपको मैनिफेस्ट के अंदर ऐड करना होता है और सिक्स वर्जन के बाद में भी वो जो परमिशंस है वो आपको जैसे यूजर आपकी ऐप को इंस्टॉल करेगा तो सारी परमिशंस मिल जाएगी। लेकिन जो रिस्की परमिशंस है वो आपको एक्सेसिबल नहीं होगी, यानी कि वो परमिशन फिर भी नहीं मिलेगी। जैसे आपने दे तो दिया, जैसे for example access find location GPS के अंदर यूज में आता है, जब आपको यूजर की लोकेशन फैच करनी है अपने ऐप के अंदर तो आपको access find location and access coarse location की रिक्वायरमेंट होती है। वैसे ही जैसे अगर आपको यूजर के मैसेजेस को रिसीव करना है या रीड करना है या मैसेज को सेंड करना है, तो ये जो सारी परमिशन है, या आपको इंटरनल डेटा स्टोरेज को देखना है, मतलब कि गैलरी का डेटा एक्सेस करना है या जो भी उसका इंटरनल स्टोरेज पे जो पाथ पे जो डेटा पड़ा है उसको अगर एक्सेस करना है तो उनकी कुछ परमिशन होती है। तो ये सारी परमिशन क्या है, आपकी रिस्की परमिशन है जिससे कि यूजर का डेटा एक्सेसिबल है, यूजर का डेटा चोरी हो सकता है। तो इस केस में android ने सिक्स वर्जन के बाद में क्या किया कि अभी आपको ये परमिशन या तो सेटिंग्स में जाके यूजर से ऑन करवानी पड़ेगी। आप सेटिंग्स में जाओगे, आपके ऐप पे सर्च करना है और वहां पे परमिशन का एक ब्लॉक आता है, उस पर क्लिक करोगे तो आपकी ऐप की जितनी भी परमिशन है वो दिख जाएगी कि कौन सी परमिशन दी हुई है कौन सी नहीं दी हुई है, और वहां पे एक टोगल बटन होता है, आप उसको ऑन ऑफ कर सकते हो, ठीक है। बट ये तरीका तो ये हो गया कि आपको यूजर को सेटिंग्स में भेजना पड़ेगा, बट android ने बोला कि आपको भेजने की जरूरत नहीं है, हम सिर्फ यही चाहते हैं कि यूजर को एटलीस्ट ये पता हो कि उसके बैकग्राउंड में क्या चल रहा है, कौन कौन सी परमिशन ये ऐप एक्सेस कर रहा है, ठीक है, मतलब इस परमिशन से उनको कौन कौन सा डेटा उस यूजर का एक्सेस किया जाएगा इस ऐप के द्वारा, तो उसको नॉलेज में होना चाहिए कि ये सारी चीजें बैकग्राउंड में हो रही है। तो इसी वजह से android ने कहा कि आप permission run time dialog box लगाओ, यानी कि इससे क्या होगा कि आप रन टाइम में परमिशन जहां पे भी आपको कोई रिसोर्स की जरूरत है तो उस परमिशन के लिए आप एक डायलॉग बॉक्स शो करो, यूजर के पास में एक ऑप्शन आएगा, this app wants to access your current location, this app wants to read your message, this app wants to access your internal storage, और वहां पे नीचे दो ऑप्शन आते हैं, अलाउ और डिनाई। तो यूजर को अगर लग रहा है कि यार ये चीज इस पर्टिकुलर ऐप को चलाने के लिए सच में रिक्वायरमेंट है, इससे डेटा चोरी होने के चांसेस नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ इस ऐप को चलाने के लिए परमिशन रिक्वायर्ड है, तो वहां पे वो अलाउ पे क्लिक कर देगा और जैसे ही अलाउ करेगा तो हम उसके आगे का काम करवा पाएंगे। मतलब इस तरीके से आपका परमिशन जो है वो मिल जाएगा आपकी ऐप को, देन आप उसके रिगार्डिंग जो भी रिसोर्सेज है वो एक्सेस कर पाएंगे। तो वो कैसे एग्जीक्यूट करना है आपको अपनी ऐप में, जहां पे भी आपको ऐसे Risky परमिशन को यूज करना है तो उनके लिए आपको कैसे परमिशन डायलॉग बॉक्स को थ्रो करना है और चेक करवाना है कि परमिशन मिल गई है या नहीं मिल गई है, और अगर नहीं मिली है तो कैसे एक परमिशन डायलॉग बॉक्स शो किया जाए। तो चलते हैं सीधा android studio के अंदर, जहाँ पे हम इसको एग्जीक्यूट करने वाले हैं। तो यहाँ मैंने android studio ओपन कर लिया। अब मैं यहाँ पे एक डमी प्रोजेक्ट क्रिएट कर लेता हूँ। आपको जिस भी प्रोजेक्ट में रिक्वायर्ड है कि आपको इस परमिशन को अपने ऐप में यूज करना है, मतलब इन, इन पर्टिकुलर रिसोर्सेज की आपको रिक्वायरमेंट रहेगी, तो उसके लिए आपको मैनिफेस्ट में उन परमिशन को तो डालना ही होगा, पर आपको ये भी देखना पड़ेगा कि ये नॉन Risky परमिशन है या Risky परमिशन है। नॉन Risky परमिशन तो आपको वन क्लिक में मिल जाएगी, मतलब जैसे ही ऐप इंस्टॉल होगा वो परमिशन ऑटोमेटिकली अलाउड हो जाएगी। लेकिन जो Risky परमिशन है उनके लिए आपको ये परमिशन डायलॉग बॉक्स जो है वो दिखाना पड़ेगा, run time permission dialog box, और फिर यूजर उसके थ्रू अलाउ करेगा तो वो परमिशन अलाउड होगी। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक बटन बना लेते हैं जहाँ पे मैं जिसके क्लिक पे ये चीज़ को फायर करूंगा। ठीक है, तो मैंने एक सिंपल सी यूआई बना ली जिसमें मैंने एक बटन बनाया और जिस बटन के ऊपर हम क्या करने वाले हैं, इसको ट्रिगर करने वाले हैं। जैसे मैं बटन पे क्लिक करूंगा तो मैं चेक करवाऊंगा कि ये जो परमिशन है वो मिल रखी है या नहीं मिल रखी है। अगर मिल रखी है तो वेल एंड गुड है, अगर नहीं मिल रखी है तो परमिशन डायलॉग बॉक्स वो करवाएंगे और यूजर से अलाउ कराएंगे या डिनाई कराएंगे। तो यूजर जैसे ही अलाउ करेगा और नेक्स्ट टाइम जब बटन पे प्रेस करेगा तो वहां पे हम ये दिखाएंगे कि भाई परमिशन मिल चुकी है। ठीक है, उसके लिए हमको सबसे पहले तो मैनिफेस्ट में जाना पड़ेगा और वो परमिशन डालनी जो मेरे को एक्सेसिबल करनी है, और प्लस ये भी होगा कि वो परमिशन क्या होनी चाहिए, Risky परमिशन होनी चाहिए। तो यहाँ पे एक मैं रीड एसएमएस ले लेता हूँ, एक्सेस फाइन लोकेशन कर देता हूँ। ये आपको जीपीएस के लिए यूज में आती है। जीपीएस में दो परमिशन देनी पड़ती है आपको, access find and access code. ठीक है, तो अभी हम आ जाते हैं मेन एक्टिविटी के अंदर और यहाँ पे हम सबसे पहले बटन की आईडीज फाइंड कर देते हैं। बटन हमने ले रखा है, एक ही बटन है, उसके ऊपर हमको क्लिक लगाना है, तो बी टी एन रिक्वेस्ट, क्योंकि इसके क्लिक पे हमको सारा आगे का जो प्रोसेस है वो एग्जीक्यूट करवाना है। B T N request equals to by R dot I D dot B T N request. देखो मैं इस बटन पे करा रहा हूँ ताकि आप कोई आइडिया हो जाए कि कैसे ट्रिगर होगा कोई भी काम करने से पहले। आप इसको कोई भी इवेंट के ऊपर फायर करवा सकते हो जहां पे उस पर्टिकुलर चीज की रिक्वायरमेंट है। जैसे आप अगर कोई ऐसी ऐप बना रहे हो जो मैसेज रीड कर दी है, ठीक है, तो रीड करने से पहले आपको चेक करना पड़ेगा कि ये परमिशन अलाउड है कि नहीं आपके ऐप में। तो उसके लिए आप क्या करोगे, ये कोड लिखोगे। तो वहां जहां पे भी आप रीड एसएमएस का कोड लिख रहे हो उससे पहले आपको ये काम करना पड़ेगा कि मैं ये चेक तो कर रहा हूँ लेकिन ये चीज मिलेगी कि नहीं मिलेगी, मैं एक्सेस ही नहीं कर पाऊंगा, रीड ही नहीं कर पाऊंगा एसएमएस को, तो आगे वाला जो काम है वो मेरा क्रैश हो जाएगा, नल पॉइंटर एक्सेप्शन आने स्टार्ट हो जाएंगे। तो इससे पहले मैं चेक करवाऊंगा कि ये परमिशन ग्रांटेड है कि नहीं है। अगर नहीं ग्रांटेड है तो मैं ये चीजें दिखाऊंगा, अगर ग्रांटेड है तो मैं आगे वाला काम करवा दूंगा। ठीक है, यहाँ पे B T N request dot set.
सबसे पहला क्या करेंगे हम यहाँ पे चेक परमिशन का जो कोड है वो हम कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पे एक मेथड बना देता हूँ पब्लिक वॉइड चेक परमिशन, और इसको हम रिटर्न टाइप जो है वो वॉइड नहीं करते, बुलियन कर देते हैं, ठीक है। जैसे कि हम रिटर्न करेंगे कि जो जो भी इसका रिजल्ट आएगा, मतलब चेक करने पे हमको ये पता चलेगा कि परमिशन ग्रांटेड है कि नहीं है। अगर ग्रांटेड है तो रिटर्न ट्रू कर देंगे, और अगर ग्रांटेड नहीं है, डिनाइड है, तो हम फॉल्स कर देंगे। जिससे कि मैं जहाँ पे भी इसको कॉल करूँ तो मेरे को ट्रू और फॉल्स में वैल्यू मिले, जिससे कि मैं आइडेंटिफाई कर सकूँ कि परमिशन ग्रांटेड है या डिनाइड है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं activity compact dot check self permission, ठीक है। ये मेथड आपका क्या करेगा, आपसे दो चीज़ें मांगेगा, एक तो कॉन्टेक्स्ट मांगेगा, तो कॉन्टेक्स्ट में आप दिस पास कर सकते हैं, एंड दूसरी चीज़ मांगेगा जो परमिशन आपको चेक करवानी है। तो मेरे को यहाँ परमिशन चेक करवानी है एक्सेस फाइन। आपको सजेशन में नहीं मिलेगा फर्स्ट टाइम, क्योंकि इसकी एक फाइल है जो इंपोर्ट होगी, उसके बाद आप कोई भी परमिशन को डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हो। ये एक एक्सेस फाइन लोकेशन का एक कोड है, स्टैटिक कोड, जिसको हम यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये उसका वेरिएबल है एक्सेस फाइन लोकेशन। जैसे आप यहाँ पे ऐसा करोगे तो यहाँ पे आपको ऑल्ट प्लस एंटर का ऑप्शन दिख रहा है। यहाँ पे android dot manifest dot permission dot access fine location. आप चाहो तो ये पूरा भी पैकेज नहीं लिख सकते हो, बट हम क्या करेंगे क्योंकि हमको बार बार यूज़ करना है, तो मैं क्या करूँगा इस पैकेज को ही पूरा ऊपर इंपोर्ट कर दूंगा। तो ऑल्ट प्लस एंटर करते ही आप देखोगे कि ऊपर एक पैकेज इंपोर्ट हो गया। आप अगर यहाँ पे परमिशन डॉट स्टार करोगे तो सारी परमिशन को आप एक बार में ही एक्सेस कर पाओगे, मतलब यहाँ लिखने के लिए। तो ये हमारा एक्सेस फाइन लोकेशन के लिए हुआ, और इसको हम चेक करेंगे कि इसका रिटर्न टाइप क्या था। तो आप देख सकते हो इसका रिटर्न टाइप क्या है, इंटीजर वैल्यू। हम इंट, अब ये इंटीजर वैल्यू क्या होगी, इंटीजर वैल्यू ऐसे होती है कि इनकी कीज की वैल्यू होती है, यानी कि अगर परमिशन ग्रांटेड है तो ग्रांटेड की एक की वैल्यू होगी, और अगर डिनाइड है तो उसकी की वैल्यू होगी। तो यहाँ से आपको जो रिटर्न इंटीजर मिलेगा वो किससे मैच होगा, या तो ग्रांटेड की की से मैच होगा या फिर डिनाइड की की से मैच होगा। तो हम वही चीज़ करवाएंगे अभी चेक, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इंटीजर वैल्यू मिलेगी, लेकिन इंटीजर वैल्यू जो है वो किसी से मैच होगी। जैसे फॉर एग्जांपल वन दे रखी है ग्रांटेड के लिए, टू दे रखी है डिनाइड के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे अगर वन मिलता है रिजल्ट में, दैट मीन्स वो परमिशन ग्रांटेड है, अगर टू मिलता है तो डिनाइड है। ये मैं एग्जाम्पल लेके आपको समझा रहा हूँ। वो जो स्टैटिक वैल्यू है वो मैं अभी आपको आगे जब हम परमिशन ग्रांटेड और डिनाइड लेंगे तब मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे अब सेकंड क्या करना है, आपको दूसरी परमिशन के लिए चेक करना है। तो इस रिजल्ट का नाम दे देते हैं हम रिजल्ट लोकेशन, ठीक है। और इस रिजल्ट का नाम दे देते हैं हम रिजल्ट मैसेज रीड।
equals to वही सेम तरीका activity compact dot check self permission this comma read SMS. आ गया आपके पास रीड एसएमएस। अब हम यहाँ पे क्या कर देंगे, return result lock double equals to package manager एक क्लास होती है, उसमें से आपको ये मिलता है package manager dot permission granted और परमिशन डिनाइड। तो अभी मैं आपको बताता हूँ ये परमिशन ग्रांटेड, ये देखो इसकी एक वैल्यू है जो मैंने आपको कहा था की वैल्यू ज़ीरो, मतलब अगर इंटीजर में ज़ीरो रिटर्न होता है यहाँ पे, दैट मीन्स ये और ये आपस में मैच हो जाएंगे, और एक होता है डिनाइड। अभी हम परमिशन डिनाइड यहाँ यूज़ नहीं करेंगे, तो ये ऑटोमेटिकली हम ग्रांटेड के लिए चेक करेंगे तो एल्स में क्या हो जाएगा, डिनाइड हो जाएगा। तो डिनाइड की आप देख सकते हो माइनस वन है, ठीक है। तो अगर माइनस वन रिजल्ट आता है दैट मीन्स परमिशन डिनाइड है, मतलब अभी तक यूजर ने उसको अलाउ नहीं किया है, और अगर जीरो है दैट मीन्स परमिशन ग्रांटेड है, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाते हैं परमिशन, मेरे को वापस क्या करना है, परमिशन ग्रांटेड, और यहाँ पे हम कर देते हैं एंड एंड। यहाँ पे मैं रिटर्न में डायरेक्टली ये क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे आप इफ कंडीशन से भी कर सकते हो। इफ कंडीशन के अंदर आपको दो बार रिटर्न करना पड़ेगा, अगर ये कंडीशन ट्रू होती है तो रिटर्न हो जाएगा ट्रू, और अगर कंडीशन फॉल्स होती है तो रिटर्न हो जाएगा फॉल्स। तो मैं डायरेक्टली भी कर सकता हूँ कि result lock double equals to, यहाँ मैं रिटर्न में ही कंडीशन डाल देता हूँ, तो ये कंडीशन ऑटोमेटिकली चेक होगी। तो कोई भी कंडीशन अगर चेक होती है तो एक बुलियन वैल्यू थ्रो करेगी, आइदर ट्रू और फॉल्स, तो जो भी वैल्यू आएगी वो रिटर्न हो जाएगी। तो हम यहाँ पे इन दोनों की कंडीशन लगा देते हैं, result message read double equals to package manager dot permission granted. अब आप यहाँ देख सकते हो ये पूरी हमारी कंडीशन है। एंड लगाया दैट मीन्स दोनों परमिशन ट्रू होगी तभी हमारे लिए वो चेक्ड है, क्योंकि हमने यहाँ दो परमिशन लगाई है और दोनों ही रिस्की परमिशन है, तो दोनों को चेक करा, दोनों के रिजल्ट वैल्यू लिए हमने इंटीजर में, और यहाँ पे हम चेक करके इसको रिटर्न करवा रहे हैं। तो जहाँ पे भी मैं चेक परमिशन कॉल करूंगा, अगर मेरे को ट्रू मिलता है दैट मीन्स परमिशन ग्रांटेड है, और अगर मेरे को फॉल्स मिलता है दैट मीन्स परमिशन ग्रांटेड नहीं है। तो इफ चेक परमिशन ट्रू आता है तो मेरे को क्या करना है, सिंपल सा यहाँ पे जो भी आपको आगे काम करवाना है, मतलब परमिशन मिल चुकी है तो परमिशन मिलने के बाद में आपको जो भी काम करवाना है कि भाई ये जो चीज़ है वो एक्सेसिबल तभी होगी जब इसके रिसोर्सेज मिलेंगे, और रिसोर्सेज तभी मिलेंगे जब ये परमिशन ग्रांटेड होगी। तो वो आपका जो काम है वो इस कंडीशन के अंदर आप कर सकते हो इफ के अंदर, ठीक है। तो मैं यहाँ पे अभी टोस्ट करवा देता हूँ परमिशन ग्रांटेड। एल्स यहाँ पे हमको क्या करना है, यहाँ पे हमको एक्चुअल में कोडिंग करनी है। तो अब वो कोडिंग क्या होगी कि हमको परमिशन डायलॉग बॉक्स को थ्रो करवाना है। तो activity compact dot रिक्वेस्ट परमिशन, दिख रहा है आपको? रिक्वेस्ट परमिशन क्या माँगता है आपसे? तीन चीजें माँगता है। एक आपको एक्टिविटी का रेफरेंस, दूसरा होता है आपको कौन कौन से परमिशंस, तो परमिशंस की जो एरे है, मतलब कि एक स्ट्रिंग एरे में भेजना पड़ेगा आपको, जो भी आपको परमिशंस एग्जीक्यूट करवानी है उस डायलॉग बॉक्स में दिखानी है। आप एक परमिशन भी दे सकते हो, आप मल्टीपल परमिशन भी एक डायलॉग बॉक्स में दे सकते हो। वहाँ पे आता है one of two, one of four, फिर जैसे ही आप अलाउ करते हो पहली परमिशन तो दूसरी डायलॉग बॉक्स में टू ऑफ फोर आ जाता है, देन सेकंड वाला होता है तो आ जाता है three of four, then four of four, और फिर डायलॉग बॉक्स हट जाता है, ठीक है। तो वो सारे परमिशन आप यहाँ पे एरे में पास कर सकते हो सेकंड वाले पैरामीटर के अंदर। और तीसरा होता है आपका रिक्वेस्ट कोड। अब रिक्वेस्ट कोड का कॉन्सेप्ट ये है कि आप जब कभी भी रिक्वेस्ट परमिशन करते हो डिफरेंट डिफरेंट जगह से, तो उनके एक अलग अलग रिक्वेस्ट कोड करने पड़ेंगे, क्योंकि जो आपको इसका रिटर्न मिलेगा जब रिक्वेस्ट की जाएगी परमिशन, तो जो रिजल्ट आते हैं वो आते हैं ऑन परमिशन रिजल्ट के अंदर। तो वहाँ पे आपको रिक्वेस्ट कोड को कंपेयर करवाना पड़ेगा कि, कि जिस पर्टिकुलर रिक्वेस्ट परमिशन के साथ में आपने जो रिक्वेस्ट कोड भेजा वो इसमें मैच हुआ कि नहीं हुआ। अगर वो मैच हुआ तो आपको ये वाला काम करना है, नहीं तो दूसरा काम करना है। मतलब आपको डिफरेंट परमिशन के ऊपर अगर डिफरेंट काम करवाना है तो आप डिफरेंट रिक्वेस्ट कोड को यूज करोगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम एक्टिविटी का रेफरेंस दे सकते हैं, क्योंकि यहाँ हम पहले से ऑन क्लिक लिसनर क्लास में, तो मेन एक्टिविटी डॉट दिस, फिर स्ट्रिंग एरे, तो हम न्यू स्ट्रिंग एरे बनाते हैं और यहाँ पे हमारी परमिशन ऐड कर देते हैं। परमिशन का नाम क्या है, access find location comma read SMS. और तीसरी चीज़ हमको क्या देना है, रिक्वेस्ट कोड। तो रिक्वेस्ट कोड मैं ऊपर बना लेता हूँ एक प्राइवेट स्टैटिक फाइनल। ये एक मैंने स्टैटिक फाइनल क्यों बनाया, क्योंकि स्टैटिक इसलिए बनाया ताकि मैं इसको कहीं से भी कॉल कर सकूँ अगर मेरे को रिक्वायर्ड हो तो, बिना ऑब्जेक्ट को क्रिएट किए। और फाइनल इसलिए बनाया ताकि इसकी वैल्यू चेंज ना हो, क्योंकि अगर चेंज हो गई तो ये प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो चेंज नहीं कर पाए मतलब इसको रीअसाइन ना हो, इसके ऊपर ओवरराइट ना की जा सके वेरिएबल में वैल्यू, ठीक है। और इसका नाम हम कैपिटल लेटर्स में इसलिए रखते हैं ताकि हम इसको बाकी वेरिएबल से आइडेंटिफाई कर सके। अगर वो सारे कैपिटल लेटर्स में, दैट मीन्स वो स्टैटिक फाइनल कीवर्ड है, ठीक है। और यहाँ पे मैं एक डमी इंटीजर वैल्यू दे देता हूँ, ठीक है। कोई भी वैल्यू आप दे सकते हो यहाँ पे, बस सेम नहीं होनी चाहिए मल्टीपल रिक्वेस्ट कोड से, ठीक है। रिक्वेस्ट, तो यहाँ पे हमारा जो रिक्वेस्ट परमिशन वाला जो काम है वो स्टार्ट हो जाएगा। अब जैसे ही आप रिक्वेस्ट परमिशन करोगे तो ये डायलॉग बॉक्स यहाँ खुल जाएगा। अब आपको ये देखना है कि यूजर, यूजर तो अलाउ भी कर सकता है, डिनाई भी कर सकता है, तो आपको ये चेक करना है कि उसने अलाउ किया डिनाई किया, ठीक है। अलाउ किया तो आपको जो सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट करवाना है तो वो कर सकते हो। अगर डिनाई किया तो आपको क्या मैसेज शो करवाना है आप वो शो करवा सकते हो कि ये परमिशन बहुत ज़रूरी है, या अगर ये चीज़ परमिशन नहीं मिलेगी तो आप कोई मैसेज शो करवा सकते हो। आप वो जो फंक्शनलिटी अगर आपके इसके बिना भी चल सकता है तो आप वो फंक्शनलिटी यूज़ करा सकते हो और वहाँ पे बता सकते हो कि ये वाली जो फंक्शनलिटी है वो तभी चलेगी जब आप ये परमिशन एक्सेसिबल करोगे, ठीक है। और वहाँ पे एक ऑप्शन दे सकते हो एक्सेसिबल करने का, और जैसे ही उस पर क्लिक हो तो वापस ये वाला काम आप वहाँ करवा सकते हो, ठीक है। तो अब हम आते हैं, हमको पता कैसे चलेगा कि ये वाली जो चीज़ है, जो ये परमिशन है, ये एक्सेप्ट हुई कि नहीं, मतलब कि ये ग्रांट हुई कि नहीं हुई। तो आपको जो इनका रिजल्ट है वो आपको मिलता है इस मेथड के बाद on permission, on request permission result. ये आपका मेथड होता है ऑन रिक्वेस्ट परमिशन रिजल्ट। और यहाँ पे आपको देखो, एक तो रिक्वेस्ट कोड मिल रहा है, एक आपको परमिशंस मिल रही है, कौन कौन सी परमिशंस के लिए कॉल हुआ था, और ग्रांट रिजल्ट, रिजल्ट जो है वो आपको इसमें मिल रहा है। तो हमको इधर से आइडिया होगा, तो हम यहाँ क्या करेंगे, इफ सबसे पहले कंडीशन लगाएंगे रिक्वेस्ट कोड के लिए कि जो रिक्वेस्ट कोड है वो किसके इक्वल है, जो हमने भेजा था उसके इक्वल है कि नहीं है। अगर है तो हमारा वाला कोड होगा, मतलब इसके लिए हमने ये वाला रिक्वेस्ट कोड भेजा है, तो इसके रिगार्डिंग आपको जो काम करना है, क्योंकि जैसे ही अगर ग्रांट हो गई है तो आपको अपना काम करना पड़ेगा ना उसके केस में, तो वो जो सारा काम है वो इसके अंदर हम करेंगे। और जैसे आपने कहीं दूसरी जगह कोई और फिर से रिक्वेस्ट करी इसी सेम एक्टिविटी में या किसी फर्दर एक्टिविटी के अंदर, उसकी परमिशन को ग्रांट होने पे आपको कुछ अलग काम कराना होगा कि भाई ये जो परमिशन थी ये इस चीज़ के लिए थी, तो उसके ग्रांट होने पे कुछ अलग काम होगा। तो इसीलिए इस रिक्वेस्ट कोड को हम यहाँ चेक करते हैं। तो request code double equals to request code, यानी कि ये जो रिक्वेस्ट कोड यहाँ से मिला है और जो हमने इसके साथ में भेजा था वो सेम है, तो हमको पता है कि ये वाला ही जो रिक्वेस्ट परमिशन है उसके एक्सेप्ट ग्रांट होने या डिनाई होने के बाद में ये रिजल्ट आया है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक लोकेशन के लिए बनाएंगे रिजल्ट, और वो रिजल्ट हमको कहाँ से मिलेगा, ग्रांट रिजल्ट। उससे पहले हम एक और चीज़ चेक कर लेते हैं, if grant results dot length is greater than zero. देखो ये चेक क्यों लगा रहा हूँ, क्योंकि मैं आगे का काम तभी करूँ ना जब रिक्वेस्ट जो ग्रांट रिजल्ट्स आए उनकी जो लेंथ है वो जीरो से ग्रेटर हो। दैट मीन्स हमने दो परमिशन दी थी, या हम एक परमिशन देंगे या चार देंगे या पांच देंगे, तो कभी ऐसा नहीं होगा कि लेंथ जीरो ही आएगी। अगर परमिशन ग्रांट हो चुकी है तो उनकी जो लेंथ होगी या वन आएगी, टू आएगी, थ्री आएगी, ज़्यादा ही आएगी। तो अगर वो जीरो से ग्रेटर है दैट मीन्स कि कुछ ना कोई कोई ना कोई परमिशन जो है वो ग्रांट हुई है। तो हम यहाँ पे अब क्या करेंगे, कंडीशन लगाएंगे। कंडीशन से पहले हम वैल्यूज ले लेते हैं, इंटीजर लोकेशन, और वो कहाँ से मिलेगा आपको ग्रांट, जो पहले परमिशन आपने एरे में ऐड करी वो पहले मिलेगी आपको रिजल्ट्स के अंदर। ग्रांट रिजल्ट्स जीरो, तो जीरो इंडेक्स पे जो पड़ा है वो आ गया आपके इसमें। Int message equals to grant result one. तो अब हम क्या कर सकते हैं, इंटीजर में वैल्यूज ताकि हम इसको बुलियन में चेक करवा देते हैं। चेक लोक, जैसा हमने चेक परमिशन के वक्त किया था, डबल इक्वल्स टू, यहाँ पे हम बुलियन वैल्यू डाल रहे हैं, तो लॉक को हम किससे कंपेयर करवाएंगे, ग्रांटेड से। तो पैकेज मैनेजर डॉट परमिशन ग्रांटेड, ठीक है। ऐसे ही हम बुलियन वैल्यू ले लेते हैं, check message is equals to message. Message से जो हमको इंटीजर वैल्यू मिली है, जैसे मैंने आपको चेक के केस में बताया था, इंटीजर वैल्यूज मिलेगी आपको जीरो या माइनस वन। जीरो मिलती है दैट मीन्स परमिशन ग्रांटेड है, और अगर माइनस वन मिलती है तो परमिशन डिनाइड है। तो यहाँ पे हमारे पास दोनों बुलियन वैल्यूज आ गई। अब मेरे को क्या करना है, सिंपल सी एक इफ कंडीशन लगा के इनको चेक करवाना है। If check lock and and check message, that means दोनों परमिशन अगर ट्रू है, दोनों परमिशन ग्रांटेड है, तो हम टोस्ट करवा देंगे। और जो भी आपको काम करवाना है, जैसे मैंने यहाँ पे बताया था आपको जो काम करवाना है चेक परमिशन के ऊपर, परमिशन ग्रांटेड है तो क्या काम करना है वो यहाँ हो जाएगा, और अगर परमिशन ग्रांटेड नहीं है तो हमने ये काम किया। अब परमिशन ग्रांट हो चुकी है, कैसे पता चला, इफ कंडीशन में हमने चेक किया तो यहाँ परमिशन ग्रांट हो चुकी है, तो यहाँ पे जो भी कोड करना है आपको, जो भी उसके परमिशन मिलने के बाद में आपको काम करना था वो यहाँ हो जाएगा, ठीक है। अब आप बोलोगे दो जगह सेम कोड, हाँ तो आपको इसको क्या करना है, मेथड के अंदर बना के रख लेना है। जो भी कोड आप बार बार यूज़ करने वाले हो उसको आप क्या यूज़ कर सकते हो, मेथड यूज़ कर सकते हो। मेथड में वो कोड लिख सकते हो जो बार बार रिपीट हो रहा है, और यहाँ से भी वही सेम मेथड कॉल होगा और वहाँ से भी होगा। ये एट ए टाइम दो बार नहीं होगा, एक बार ही होगा, क्योंकि अगर ये परमिशन ट्रू है तो ये एल्स में जाएगा ही नहीं, मतलब अगर परमिशन ग्रांटेड है तो यही वाला कोड एग्जीक्यूट होगा, लेकिन अगर परमिशन ग्रांटेड नहीं है तो फिर वो एल्स में जाएगा और एल्स के थ्रू डायलॉग बॉक्स ओपन होगा, और डायलॉग बॉक्स अगर ओपन होता है और यूजर अलाउ कर देता है तो ये वाली कंडीशन जो है वो ट्रू हो जाएगी, तब वो दूसरे केस में ये वाला जो कोड है वो एग्जीक्यूट होगा। और एल्स में हम क्या कर सकते हैं, आप डायलॉग बॉक्स दिखा सकते हो, आप मैसेज थ्रो कर सकते हो, आप नोटिफाई कर सकते हो। हम यहाँ टोस्ट करवा देते हैं परमिशन डिनाइड। तो जो हमारा चेक मेथड है उसमें हम ये कर देते हैं परमिशन ऑलरेडी ग्रांटेड। मतलब अगर मैं उस पर क्लिक कर रहा हूँ तो अगर वो पहले से ग्रांटेड है तो हम उसको क्या दिखाऊंगा, परमिशन ऑलरेडी ग्रांटेड। अगर नहीं है तो डायलॉग बॉक्स ओपन होगा एंड देन आगे का प्रोसेस स्टार्ट होगा। उसको चला के देखते हैं। तो यहाँ हमारी ऐप रन हो चुकी है। मैं रिक्वेस्ट पे क्लिक करता हूँ, जैसे मैं रिक्वेस्ट पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे देख सकते हो allow run time permission to access this device location, deny और अलाउ। ये, ये जो रन टाइम परमिशन सैंपल है ना, ये आपकी ऐप का नाम है, ठीक है। ये कोई मैसेज नहीं आ रहा है यहाँ पे। ये जो आपकी, जैसे कोई भी ऐप चलाते हो तो उसमें आता है ना this app wants to, this app का मतलब क्या है, उस ऐप का नाम। तो allow this permission to access this device location, तो मैं एक बार डिनाई करता हूँ इसको, ठीक है, फिर डिनाई, डिनाई करते ही आपका टोस्ट आ जाएगा परमिशन डिनाइड, यानी कि आपका ये वाला जो कोड है वो एग्जीक्यूट हो गया, ठीक है। हम यहाँ तक आ गए, परमिशन वाला काम हुआ, डायलॉग बॉक्स आया, उसके बाद जैसे ही डायलॉग बॉक्स हटेगा तो वो कौन सा कॉल होगा, ऑन रिक्वेस्ट परमिशन रिजल्ट। इस पर चेक किया जाएगा परमिशन ग्रांट हुई कि नहीं हुई। अब वापस करते हैं इस पर क्लिक, यहाँ पे आता है अलाउ, अलाउ करते ही परमिशन ग्रांटेड। अब अगर मैं वापस कितनी बार भी इस रिक्वेस्ट पे क्लिक करूंगा, क्योंकि परमिशन तो मिल रखी है, तो अब परमिशन ऑलरेडी ग्रांटेड, तो हर बार ये वाला जो कोड है वही एग्जीक्यूट होगा क्योंकि परमिशन अब मिल चुकी है। जब तक यूजर अंदर सेटिंग्स में जाके उसको परमिशन को वापस हटा नहीं दे तब तक ये हमेशा परमिशन क्या होगी, ग्रांटेड ही मिलेगी। ठीक है, तो आज की क्लास के लिए इतना ही। Thank you.